चलिए आज बनाते हैं कैरी का खट्टा अचार। इससे पहले मैंने मीठा अचार मतलब कि गौड़ कैरी के अचार की रेसिपी शेयर की है मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने वो रेसिपी नहीं देखी है, वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हो। तो चलिए आज बनाते हैं खट्टा अचार। उसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए कैरी। कैरी पकी हुई नहीं होनी चाहिए, एकदम कच्ची होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने राजापुरी कैरी ली है, जो स्पेशली अचार के लिए आती है। आपके पास अगर राजापुरी कैरी नहीं है तो आप देसी कैरी भी ले सकते हो, लेकिन खट्टी वाली कैरी लीजिएगा। कैरी को हमें अच्छे से धोना पड़ता है क्योंकि उसके ऊपर ये चिपचिपा जो पदार्थ होता है उसे हमें अच्छे से निकालना होता है। तो मैंने कैरी को अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लिया है और पानी को मैंने प्लांट में डाल दिया है। चलिए अब कैरी को हमें अच्छे से पोंछ लेना है। यहाँ पे मैंने तकरीबन दो किलो कैरी ली है, लेकिन दो किलो कैरी में से मैंने एक किलो का gujarati गौड़ कैरी का अचार बना दिया है और आज मैं बना रही हूँ एक किलो का खट्टा अचार। तो यहाँ पे हमें तकरीबन एक किलो कैरी चाहिए। आप ज़्यादा भी ले सकते हो, लेकिन आज मैं एक किलो के हिसाब से मेज़रमेंट बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने एक किलो कैरी ले ली है और इसे इस तरह मैंने कट कर लिया है। इसे मैंने छीला नहीं है, लेकिन अगर आप चाहो तो इसे छील कर भी ले सकते हो। तो इसके हमें मीडियम साइज़ के पीसेस कट कर लेने हैं और ये जो गुठली है उसके ऊपर जो कैरी का पार्ट होता है उसे हमें फेंक नहीं देना है, उसे भी हमें एकदम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। उसका भी यूज़ हम अचार बनाने में करेंगे। तो चलिए कैरी को हमें मीडियम साइज़ के पीसेस में कट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने इस तरह के पीसेस में उसे कट कर लिया है। आप अगर चाहो तो इससे भी बड़े और या फिर इससे भी छोटे पीसेस में इसे कट कर सकते हो। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कट कर सकते हो, क्योंकि किसी किसी को बड़े पीसेस पसंद होते हैं, किसी को छोटे और किसी को मीडियम। तो चलिए सारी कैरी को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और अब मैंने ले लिया है एक बर्तन और उसके अंदर मैं सारी कैरी को भर लूँगी। आप ढक्कन वाला बर्तन ले सकते हो, अगर आपके पास इस तरह का ढक्कन वाला बर्तन नहीं है तो आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हो, लेकिन उसके ऊपर अच्छे से फिट आ जाए वैसा वाला आपको ढक्कन ले लेना है। तो यहाँ पे कैरी को मैंने बर्तन में भर लिया है। मैंने जो बड़े पीसेस वाली कैरी है और जो छोटे पीसेस वाली कैरी है दोनों को मैंने अलग रखा है। दोनों के ऊपर हम डाल देंगे नमक। तो जो बड़े पीसेस वाली कैरी है उसके अंदर मैंने चार से पाँच चम्मच नमक डाल दिया है और जो छोटे पीसेस वाली कैरी है उसमें तकरीबन मैंने एक से डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है। और अब दोनों कैरी के ऊपर हम डाल देंगे हल्दी। तो जो छोटे पीसेस वाली कैरी है उसमें मैंने हाफ चम्मच और जो बड़े पीसेस वाली कैरी है उसमें तकरीबन डेढ़ चम्मच जितनी हल्दी डाल दी है। हल्दी और नमक का कोटिंग सारी कैरी पर अच्छे से हो जाए इस तरह हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स करके तीन से चार घंटे के लिए रख दिया था। तो ये देखिए तीन से चार घंटों में अच्छे से पानी छूटने लगा है। हमें कैरी को इस तरह बारह घंटे के लिए रखना है ताकि कैरी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, लेकिन बीच-बीच में तीन चार घंटों में इस तरह इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है।
तो एक बार मैंने इसे मिक्स कर लिया है, तीन से चार घंटों में ही अच्छे से पानी छूटने लगा है। हमें इसे सात से आठ घंटों के लिए और ऐसे ही रखना है। बीच में हम एक दो बार इसे इस तरह मिक्स कर लेंगे। तो चलिए बारह घंटे हो गए हैं और ये देखिए कैरी हमारी एकदम रेडी हो गई है। आपको मैं इसे दबा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कैरी हमारी एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, लेकिन अभी भी ये अचार बनाने के लिए रेडी नहीं है, इसे हमें अभी सुखाना है। तो चलिए इसको सुखाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से न्यूज़पेपर ले लिए हैं। न्यूज़पेपर हम थोड़े से ज़्यादा बिछाएंगे क्योंकि कैरी के अंदर जो पानी है वो सारा पानी न्यूज़पेपर एब्जॉर्ब कर लेंगे। लेकिन डायरेक्ट न्यूज़पेपर के ऊपर हमें कैरी को नहीं सुखाना है। तो उसके ऊपर मैंने रख दिया है एक कॉटन का दुपट्टा, आप कॉटन का कोई कपड़ा ले सकते हो। तो चलिए अब ले लेते हैं एक पतीली, उसके ऊपर रख देते हैं एक छलनी और कैरी को हमें छान लेना है। कैरी का सारा पानी हमें पतीली में ले लेना है। हल्दी और नमक वाले पानी को आपको फेंकना नहीं है, उसका यूज़ आप दाल या फिर सब्ज़ी बनाने में कर सकते हो। हमारे यहाँ पे खट्टी मीठी दाल बनती है तो वो वाला पानी बहुत ही बेस्ट रहता है दाल बनाने के लिए। और यहाँ पे कैरी को सुखाने में हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। जो छिलके वाला पार्ट है वो दुपट्टे की सतह पर हमें टच करके नहीं रखना है। जो येलो वाला पार्ट है उस पार्ट को हम दुपट्टे की सतह पर टच करके रखेंगे क्योंकि वो सॉफ्ट होता है और उसके अंदर ज़्यादा पानी होता है, तो सारा पानी एब्जॉर्ब उसी से ही होगा। तो यहाँ पे मैंने छोटे पीसेस वाली कैरी को भी निचोड़ के दुपट्टे के ऊपर सुखा दिया है। और कैरी को हमें जहाँ पे विंडो है, जहाँ पे बारी है, अच्छे से हवा आती है नेचुरल, वहाँ पे आप सुखा सकते हो। अगर आपके किचन में इस तरह की विंडो नहीं है तो आप पंखे से थोड़ा सा दूर उसे सुखा सकते हो। पंखे के नीचे एग्जैक्ट नहीं रखेंगे। अगर पंखे के नीचे आप उसे सुखाओगे तो ये जो हमारे कैरी के पीसेस हैं वो चवड़ हो जाएंगे, मतलब कि थोड़े से हार्ड हो जाएंगे और अचार भी सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो चलिए यहाँ पे तकरीबन चार से पाँच घंटे हो चुके हैं और ये जो पीसेस हैं कैरी के वो अच्छे से सूख गए हैं। तो सारे पीसेस को हम एक बोल में निकाल लेंगे। चलिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बर्तन और बर्तन में तकरीबन मैंने ढाई सौ ग्राम जितना तेल ले लिया है। यहाँ पे मैंने मूंगफली का तेल लिया है, अगर आप सरसों का तेल खाते हो तो आप वो भी ले सकते हो। तो तेल को हमें मीडियम फ्लेम पे गरम करने के लिए रख देना है। तब तक हम थोड़े से मसाले कलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच काश्मीरी लाल सूखी मिर्च ले ली है, एक चम्मच काली मिर्च ली है, दो चम्मच ली है हींग और यहाँ पे मैंने पचास ग्राम पीली सरसों के फ्लेक्स लिए हैं। इसे हम gujarati में राई का कुरिया बोलते हैं। अगर आपके पास इस तरह का राई का कुरिया नहीं है तो आप क्या करें, जो राई आती है उसे मिक्सी में पीस लें। तो पचास ग्राम राई को मिक्सी में दरदरा पीस लेना है तो आपका राई का कुरिया रेडी हो जाएगा। और अब हमें यहाँ पे चाहिए दो सौ ग्राम मेथी का कुरिया, मतलब कि मेथी के फ्लेक्स। अगर आपके पास मेथी का कुरिया भी नहीं है तो आप क्या करें कि साबुत वाली मेथी ले ले दो सौ ग्राम और एक पैन के अंदर चार से पाँच मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे उसे भून ले, उसे ठंडा करके उसे पीस लेना है।
तो ये देखिए मेरे पास मेथी का कुरिया था, लेकिन थोड़ा सा बड़ा पीसेस में था तो मैंने उसे दरदरा पीस लिया है, उसे थोड़ा छोटा कर लिया है। तो आप भी इस तरह उसे मिक्सी में पीस के ले सकते हो। तो आपका मेथी का कुरिया भी रेडी हो जाएगा। तो इस तरह हमें राई और मेथी का कुरिया मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें मेथी को कितना दरदरा पीसना है। तो आप देख सकते हो कि इतना दरदरा हमें चाहिए, ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं, मतलब कि एकदम फाइन भी नहीं। तो चलिए यहाँ पे सारी मेथी को मैंने पीस लिया है और हमारा मेथी और राई का कुरिया एकदम रेडी है। तो चलिए अब ले लेते हैं एक बड़ा सा बर्तन और ये जो मेथी का कुरिया है उसे सबसे पहले हम बर्तन के अंदर डालेंगे और मेथी के कुरिए को इस तरह हमें फैला लेना है। तो इसे हम इस तरह साइड्स में डालेंगे और इस तरह हाथों से फैला लेंगे। चलिए बीच में हम थोड़ी सी जगह बना देंगे और ये जो राई का कुरिया है इसे डाल देंगे बीच में और इसे भी हमें हाथों से फैला लेना है, साइड में कर लेना है। बीच में थोड़ी सी फिर से जगह बना देंगे और बीच में डाल देंगे काली मिर्च, लाल सूखी मिर्च और इसके ऊपर डाल देंगे हींग। तो इस तरह से हमें सारे मसालों को बर्तन में रख लेना है और अब मसालों के ऊपर डाल देंगे नमक। तो नमक हमें ऐसा लेना है जो डिब्बे में हो, जिसे हम बार बार यूज़ नहीं करते हो, क्योंकि नमक के अंदर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर आपका नमक बाहर खुले में रहता है तो उसे थोड़ा सा भून ले और फिर उसे यूज़ करें। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन चार से पाँच चम्मच जितना नमक डाल दिया है और डेढ़ चम्मच जितनी हल्दी डाल दी है मसालों के ऊपर। और अब यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। थोड़ी सी हींग डाल के हम चेक कर लेंगे कि तेल बराबर गर्म हो गया है कि नहीं। एकदम धुआँ उठने लगे तेल में, उस तरह का तेल हमें गर्म कर लेना है। और अब ये गरम तेल को हम डाल देंगे मसालों के ऊपर। तो इस तरह कड़छी से थोड़ा थोड़ा तेल ले लेंगे और डाल देंगे मसालों के ऊपर। सारा तेल हमें मसालों के ऊपर नहीं डाल देना है, थोड़ा सा बचा लेना है। और ये देखिए तेल मैंने डाल दिया है मसाले के ऊपर और एक थाली से हमें उसे ढक लेना है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में 100 ग्राम जितना तेल बचा लिया है। इस तेल को हम ठंडा होने देंगे और बाद में यूज़ करेंगे। चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और अब थाली को हम उठा लेंगे। तेल और मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे हमें ठंडा होने के लिए रखना है तो आप पंखे के नीचे इसे ठंडा कर सकते हो या फिर रूम टेम्परेचर पे इसे ठंडा होने दे सकते हो। लेकिन मुझे थोड़ी सी जल्दी थी तो मैं इसे पंखे के नीचे लेके बैठ गई हूँ और इसे लगातार मैंने हिलाया है तो अच्छे से ये ठंडा हो गया है। मसाले एकदम ठंडे हो जाए, एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाए, उसके बाद ही उसके अंदर हम लाल मिर्च ऐड करेंगे, क्योंकि पहले ही ऐड कर देंगे तो लाल मिर्च काली पड़ जाएगी। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन ढाई चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च ली है। आप अगर ज़्यादा तीखा खाते हो तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, अगर कम तीखा खाते हो तो कम भी ऐड कर सकते हो। चलिए अब लाल मिर्च अच्छे से मिक्स करने के बाद उसके अंदर हम डाल देंगे कैरी। कैरी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये जो बचा हुआ तेल है जो एकदम ठंडा हो गया है, एकदम रूम टेम्परेचर पर आ गया है, उसे भी हम कैरी के अंदर मिक्स कर लेंगे और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेना है। कैरी और मसाले बराबर से मिक्स हो जाए, फिर उसको ढककर हमें रख लेना है दो दिनों के लिए। आप चाहो तो अभी भी इसे बॉटल में भर सकते हो, लेकिन जो मेथी है वो थोड़ी सी फूलती है तो उसे हम रख देंगे दो दिनों के लिए बाहर। अचार को हमें दिन में दो से तीन बार इस तरह मिक्स करते रहना है ताकि जो मसाले हैं वो सारे कैरी पर अच्छे से चढ़ जाए और हमारा अचार बहुत ही बढ़िया बने। तो इस तरह मिक्स करके उसे फिर से ढक के रख देना है। तो दो दिनों के बाद हमारा अचार बनके एकदम रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब दो दिन हो चुके हैं और अचार बनके एकदम रेडी है। तो यहाँ पे ले लेते हैं सौ ग्राम तेल और उसे एकदम धुआँ उठने तक गर्म कर लेते हैं और उसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तेल एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी उसे हम यूज़ करेंगे। तब तक यहाँ पे हम ले लेते हैं बर्नी, जिसके अंदर हमें अचार भरना है। तो यहाँ पे मैंने दो बर्नी ले ली है छोटी छोटी और उसे इस तरह धूप में सूखने के लिए रख दिया है। धूप में एक घंटा मैंने इसे सुखा लिया है और एकदम ठंडा कर लिया है। बर्नी एकदम रूम टेम्परेचर पे आ जाए उसके बाद ही उसके अंदर हम अचार भरेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अचार हमारा एकदम रेडी है। मेथी ने सारा तेल सोख लिया है, वो अच्छे से फूल गई है। चलिए अब अचार को भर लेते हैं बर्नी के अंदर। तो अचार भरने में भी हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, उसे हमें एकदम लाइट नहीं भरना है, उसे हमें दबा दबा के भरना है, मतलब कि हमें उसे थोड़ा सा प्रेस करके भरना है। ऐसा करने से अचार लंबे समय तक फ्रेश रहता है, बिल्कुल भी बिगड़ता नहीं है। तो इस तरह सारे अचार को हमें बरनी में भर लेना है। तो दोनों बरनी में मैंने अचार को भर लिया है और उसे अच्छे से प्रेस कर लिया है। अचार भरने के बाद हमें और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अचार बरनी के आसपास ना लगा हो। जो अचार बरनी के ऊपर आसपास लगा है तो अचार बिगड़ने का चांस बढ़ जाता है। तो हमें अचार को पोंछ लेना है। तो हमें यहाँ पे एकदम साफ कपड़ा या फिर टिश्यू पेपर ले लेना है और ये जो अचार बरनी के आसपास लगा है उसे हमें पोंछ लेना है। ऐसा करने से बरनी हमारी एकदम क्लीन रहेगी और ये जो अचार है वो एकदम फ्रेश रहेगा, बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे तेल भी एकदम ठंडा हो चुका है, एकदम रूम टेम्परेचर पे आ गया है। तो तेल को डाल देते हैं अचार के ऊपर। ऐसा करने से अचार बिल्कुल भी नहीं बिगड़ता है। इसे आप साल भर एंजॉय कर सकते हो। अगर आप छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखोगे, जैसे कि कोई जूठा बर्तन इसके अंदर नहीं डालोगे, कोई गीली चम्मच या फिर कोई जूठी चम्मच इसके अंदर नहीं डालोगे, तो इसको कुछ भी नहीं होगा, ये ऐसे ही फ्रेश रहेगा। तो अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।